हेलो गाइस, मेरे YouTube channel Pooja with education में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, आज के सेशन में हम बात करेंगे SSC GD 2019 से 2023 तक के इसमें ऑल शिफ्ट के प्रीवियस क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो गाइस, इसमें हम एग्जाम में पूछे गए जो क्वेश्चन है उसी को हम सॉल्व करेंगे। तो गाइस, ध्यान से समझिएगा और कॉपी में आप ज़रूर से नोट करते हुए चलिएगा, तो आगे आपको क्वेश्चन एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिल सकेगी। तो गाइस, इससे पहले आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो को नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। तो इसमें हम एकदम बेसिक ट्रिक से सॉल्व करेंगे, ट्रिक से भी हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ताकि आपको आगे क्वेश्चन को सॉल्व करने में मदद मिल सके कि एग्जाम में किस तरह से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो इसमें देखिए हम आगे के क्वेश्चन इसमें सॉल्व करेंगे और मैं आपको कमेंट में क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देती हूँ, तो उसका आंसर आप ज़रूर से कमेंट में सॉल्व करके बताइएगा। तो चलिए सेशन को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ हमको फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चार पक्षी ए बी सी और डी एक जंगल के चारों ओर उड़ते हैं तो वे क्रमशः 27 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट और 60 मिनट में जंगल का एक चक्कर पूरा करते हैं। यदि वे एक साथ उड़ना शुरू करते हैं तो कितने घंटे बाद के आरंभिक बिंदु पर पुनः मिलेंगे? और ये क्वेश्चन हमको पूछा गया है SSC GD दो बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, कितना इजी क्वेश्चन है। तो यहाँ देखिए इसमें हमको दिया है चार पक्षी ए बी सी और डी एक जंगल के चारों ओर उड़ते हैं और इसकी क्रमशः हमको इसमें मिनट दिया है 27 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट और 60 मिनट में जंगल का एक ये चारों पक्षी जंगल का एक चक्कर पूरा कर सकती है, कर लेती है। तो यहाँ देखिए इसमें हम यहाँ पे रखेंगे 27, 30, 45 और 60 के। तो यहाँ पे हमको 27, 30, 45 का इसमें हमको क्या लेना पड़ेगा, तो इसका हमको लेना पड़ेगा एलसीएम। तो देखिए चारों वैल्यू का एलसीएम क्या हो जाएगा, तो यहाँ इसका एलसीएम हमको पता करना है कि क्या होगा। तो इसका एलसीएम बन जाएगा कितना, 540 के।
और ये किसमें रहेगा, यहाँ पे हमको मिनट में दिया है तो ये 540 ये मिनट में रहेगा। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। और फिर आगे देखिए, यदि वे एक साथ उड़ना शुरू करते हैं तो कितने घंटे बाद वे आरंभिक बिंदु पर पुनः ये मिल सकते हैं। तो देखिए ये एक साथ उड़ना शुरू करते हैं और इसका देखिए यहाँ पे हमने क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ इसका चारों वैल्यू का एलसीएम हमारे पास कितना बन रहा है, 540 मिनट बन रहा है। और फिर देखिए इसमें हम क्या करेंगे, तो यहाँ हम इसमें 540 और बटे में देखिए हम 60 मिनट, तो 60 मिनट हम यहाँ पे रखेंगे बटे में। और फिर देखिए इसमें हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ ये जीरो से जीरो इसमें कैंसिल हो रहा है, छः से हम चौवन को काटेंगे तो ये कितने बार में कटेगा, कितने बार में कट जाएगा, ये नौ बार में कट जाएगा पूरा पूरा। तो यहाँ हमको इसमें देखिए कितने घंटे बाद ये आरंभिक बिंदु पर पुनः मिलेंगे, तो नौ घंटे बाद ये मिलेंगे के आरंभिक बिंदु पर ये पुनः मिल जाएंगे चारों पक्षी के। इतना क्लियर हुआ सभी को। तो ये नौ घंटे इसका क्या बनेगा आंसर। ऑप्शन में देखिए यहाँ पे ये डी नंबर इसका राइट आंसर बनेगा। ओके, उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो गाइस आप सभी मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे और गाइस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे और मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से आपको वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर मिलती रहे। तो गाइस इसमें आप पिछले मैंने आपको क्वेश्चन SSC GD के ही क्वेश्चन सॉल्व करा चुकी हूँ, तो गाइस आप सभी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ देखिए क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो यहाँ देखिए हमने इसमें चार वैल्यू दी है, इसमें सत्ताईस, तीस, पैंतालीस और साठ मिनट में दिया है। तो यहाँ हमको मिनट में ही बताना है और इसका देखिए चारों वैल्यू का एलसीएम हमको पता करना है। तो यहाँ हमको इसमें पाँच सौ चालीस मिनट रहेगा। फिर इसमें पाँच सौ चालीस बटे में हम मिनट साठ सेकेंड रखेंगे। यहाँ पे देखिए साठ रखेंगे और जीरो से जीरो कैंसिल, छः से चौवन कितने बार में ये कट जाएगा, नौ बार में। तो नौ घंटे इसका क्या बनेगा आंसर। ऑप्शन में देखिए डी नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये क्वेश्चन हमको पूछा गया है SSC GD दो बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो चलिए, और आप कॉपी में ज़रूर से नोट करते हुए चलिएगा, तो नोट कर लीजिए।
आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक निश्चित राशि पर चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर दो वर्षों में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज पंद्रह सौ तीस रुपये है। समान राशि पर समान दर पर समान अवधि में प्राप्त साधारण ब्याज कितना होगा? ये क्वेश्चन हमको SSC GD सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो इसमें हमको क्या बताना है, इसका सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा। तो यहाँ देखिए इसमें हमको यहाँ कंपाउंड इंटरेस्ट कितना दिया है, पंद्रह सौ तीस रुपये दिया है। और यहाँ हमको इसका परसेंट देखिए चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर यहाँ पे देखिए दो वर्षों का दिया है। और देखिए हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ इसमें देखिए हम इसमें क्या रखेंगे, फर्स्ट फर्स्ट इसमें हम इसका कंपाउंड इंटरेस्ट क्या निकालेंगे। तो यहाँ इसमें क्या होगा, फर्स्ट यहाँ पे हमको चार परसेंट दिया है। ओके, फर्स्ट हमको कितना दिया है यहाँ पे, चार परसेंट का दिया है। तो यहाँ देखिए सेकंड में हम यहाँ पे क्या करेंगे, चार चार में यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस पॉइंट सोलह के चार का डबल इसमें क्या होता है, इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट में इंटरेस्ट में ब्याज पर ब्याज बढ़ता रहता है और सिंपल इंटरेस्ट में ब्याज इसमें नहीं बढ़ता। तो देखिए यहाँ पे हम इसमें क्या करेंगे, चार परसेंट का चार परसेंट यहाँ पे देखिए पॉइंट सोलह होगा। तो यहाँ इसमें हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो यहाँ हमको मिल जाएगा चार पॉइंट सोलह के चार पॉइंट सोलह मिल रहा है। तो इसमें देखिए यहाँ आगे इसमें हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ आठ पॉइंट सोलह के आठ पॉइंट सोलह मिल रहा है। और फिर इसका देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट हमको कितना दिया है, पंद्रह सौ तीस रुपये दिया है। तो यहाँ हमको पंद्रह सौ तीस रुपये दिया है। तो हम यहाँ पे देखिए आठ पॉइंट सोलह परसेंट का हम निकालेंगे यहाँ पे, तो यहाँ हमको इसका कितना दिया है, पंद्रह सौ तीस रुपये दिया है और दो वर्ष में पूछा गया है। तो यहाँ इसमें देखिए एक परसेंट का हम निकालेंगे यहाँ, तो इसमें एक परसेंट का कितना होगा, तो देखिए यहाँ हम रखेंगे पंद्रह सौ तीस बटे में हम क्या रखेंगे आठ पॉइंट सोलह। तो यहाँ से हम इसमें पॉइंट हटाएंगे, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो इसमें हमको कितना यहाँ इंटू हंड्रेड मिलेगा के दो जीरो यहाँ पे रखेंगे हम, पॉइंट हटेगा तो यहाँ पे दो जीरो हम रखेंगे मल्टीप्लाई में। और फिर आगे देखिए यहाँ पे हम इसका क्या निकालना है, सिंपल इंटरेस्ट पता करना है। तो यहाँ इसका देखिए सिंपल इंटरेस्ट यहाँ हम इसका निकालेंगे तो चार परसेंट, तो यहाँ हमको चार परसेंट दिया है, तो यहाँ देखिए चार प्लस चार करेंगे तो यहाँ हमको आठ परसेंट मिलेगा। ओके, कितना मिलेगा? आठ परसेंट। तो हम यहाँ पे आठ परसेंट का निकालेंगे। आगे यहाँ पे हम रखेंगे पंद्रह सौ तीस बटे में आठ सौ सोलह इंटू हंड्रेड के, और यहाँ हमको आठ परसेंट का निकालना है तो इंटू हंड्रेड यहाँ पे हंड्रेड रखे हैं इंटू आठ। फिर इसमें देखिए यहाँ पे वैल्यू इसमें कितने से कैंसिल होगी, तो हम इसमें वैल्यू कैंसिल कर लेते हैं। तो आठ से आठ सौ सोलह कितने बार में ये कटेगा, तो ये देखिए आठ एक कम आठ और आठ दूनी सोलह, ये एक सौ दो बार में कट रहा है। और फिर आगे देखिए यहाँ पे हम इसमें दो से काटेंगे तो दो से ये कितने बार में कट जाएगा, तो दो से ये इक्यावन बार में कट रहा है, दो पंजे दस और दो एक कम दो, इक्यावन बार में। और फिर इक्यावन से हम पंद्रह सौ तीस को काटेंगे तो ये तीस बार में कट रहा है, और सौ को काटेंगे हम दो से तो ये पचास बार में कटेगा। और फिर इसमें देखिए हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें तीस इंटू पचास करेंगे तो यहाँ हमको इसमें कितना मिल जाएगा, तो इसमें हमको मिल जाएगा पंद्रह सौ। के तो पंद्रह सौ इसका क्या होगा, सिंपल इंटरेस्ट। हमको सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज ही होगा, कितना होगा, तो यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये होगा। इतना सभी को क्लियर हुआ। ऑप्शन में देखिए यहाँ हमको बी नंबर इसका करेक्ट आंसर बनेगा। उम्मीद करती हूँ क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इसमें देखिए हमने बहुत ही इसमें इजी क्वेश्चन है, और इसमें देखिए हमने इसका कंपाउंड इंटरेस्ट इसमें निकाले हैं। तो फर्स्ट यहाँ हमको चार परसेंट दिया है, तो और सेकंड देखिए चार प्लस पॉइंट सोलह, तो यहाँ हम ऐड करेंगे तो हमको चार पॉइंट सोलह मिल रहा है। और फिर इसमें आठ, इसका देखिए ब्याज पर ब्याज बढ़ता है कंपाउंड इंटरेस्ट में, तो आठ पॉइंट सोलह यहाँ हमको मिल जाएगा। फिर इसमें आठ पॉइंट सोलह परसेंट का हम इसमें दिया है पंद्रह सौ तीस, एक परसेंट का कितना होगा, तो पंद्रह सौ तीस बटे में आठ पॉइंट सोलह, और यहाँ देखिए पॉइंट हटेगा तो दो जीरो इसमें लग जाएंगे। और फिर यहाँ इसका हमने सिंपल इंटरेस्ट निकाले तो इसका कितना आठ परसेंट हमको मिला, तो आठ परसेंट यहाँ पे हमने पंद्रह सौ तीस बटे में आठ सौ सोलह इंटू हंड्रेड इंटू आठ रखे हैं। और फिर देखिए आठ से आठ सौ सोलह एक सौ दो बार में, दो से एक सौ दो इक्यावन बार में, और इक्यावन से यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ तीस तीस बार में।
दो से सौ पचास बार में कट रहा है। तो यहाँ हमने मल्टीप्लाई किए, पचास इंटू तीस करेंगे तो पंद्रह सौ, इसका क्या बनेगा आंसर, ओके। और ये क्वेश्चन शिफ्ट तीन में पूछा गया है SSC GD में, ओके। कितना इजी क्वेश्चन है, तो ध्यान से समझिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 60 किलोमीटर घंटा की चाल से चलते हुए एक पुल का 18 सेकंड में पार करती है, तो पुल की लंबाई ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन SSC GD दस एक दो हज़ार तेईस शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, तो इसमें देखिए हमको यहाँ 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 60 किलोमीटर घंटा की चाल से ये चलते हुए एक पुल को 18 सेकंड में पार करती है। तो यहाँ इसमें देखिए पुल की लंबाई हमको इसमें क्या रखना है, तो यहाँ हम पुल की लंबाई क्या रखेंगे, तो यहाँ हम x metre रखेंगे, के x metre रखेंगे। तो यहाँ देखिए इसमें हम क्या करेंगे, 120 मीटर दिया है तो 120 मीटर और प्लस x रखेंगे यहाँ, और बटे में देखिए हमको 18 सेकंड दिया है तो यहाँ हम बटे में 18 सेकंड रखेंगे। और फिर देखिए इसकी स्पीड हमको चाल कितना दिया है, 60 किलोमीटर घंटा दिया है, तो हम यहाँ पे क्या रख लेंगे 60। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। यहाँ पे हमको देखिए किसमें पूछा गया है, किलोमीटर घंटा में पूछा गया है, और यहाँ हमको मीटर में दिया है और यहाँ सेकंड में दिया है, तो ये किसमें रहेगा, ये मीटर सेकंड में रहेगा। ओके, तो यहाँ ये मीटर सेकंड में रहेगा। तो यहाँ देखिए हमको किलोमीटर घंटा में दिया है, तो यहाँ हम इसमें क्या करेंगे, तो यहाँ इसमें हम गुणा क्या करेंगे, पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, इतना क्लियर हुआ सभी को। तो यहाँ हम पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, किलोमीटर घंटा में दिया है तो, और यहाँ देखिए मीटर सेकंड में होगा। फिर इसमें वैल्यू हम इसमें कैंसिल कर लेते हैं, अठारह से अठारह ये कैंसिल, और फिर यहाँ देखिए साठ इंटू पाँच करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, तीन सौ। के साठ इंटू पाँच करेंगे तो यहाँ तीन सौ होगा। और फिर देखिए यहाँ हमको x बराबर, और इसमें से देखिए हम इसका माइनस कर लेंगे, इसका आधा करेंगे, तो यहाँ हमको पुल की लंबाई हमको पता चल जाएगा कि क्या होगा। ओके, तो देखिए 300 में से हम 120 माइनस कर लेंगे तो 10 में से जीरो, यहाँ पे जीरो ही आएगा। ओके, तो जीरो और 10 में से 2 माइनस करेंगे तो यहाँ 8 बच रहा है। और फिर देखिए यहाँ दो में से एक माइनस करेंगे तो एक बच रहा है, तो यहाँ 180 मीटर इसका क्या बनेगा आंसर। तो इसमें हमको यहाँ पुल की लंबाई पूछा गया था, तो पुल की लंबाई इसमें क्या होगी 180 मीटर। ऑप्शन में देखिए यहाँ ए नंबर इसका राइट आंसर बन रहा है। इतना क्लियर हुआ सभी को। तो इस ये SSC GD दस एक दो हज़ार तेईस शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे हमने कितने इजी तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व किए। तो यहाँ इसमें हमने सिर्फ देखिए 120 प्लस एक्स बटे में 18 सेकंड यहाँ हमने रखे, तो ये मीटर सेकंड में होगा। ओके, यहाँ देखिए यहाँ 120 मीटर और 18 सेकंड दिया तो ये मीटर सेकंड में होगा। अब यहाँ पे मीटर सेकंड में दिया है और यहाँ किलोमीटर घंटा में दिया है 60, इसकी चाल। तो यहाँ हम इसमें पाँच बटा अठारह से गुणा करेंगे, अठारह से अठारह कैंसिल, साठ इंटू पाँच तीन सौ और तीन सौ में से एक सौ बीस माइनस करेंगे एक सौ अस्सी मीटर इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, दस वस्तुओं का औसत वजन पैंसठ किलो है, यदि बहत्तर किलो औसत वजन वाली तीन वस्तुओं को हटा दिया जाए तो बची हुई वस्तुओं का औसत क्या होगा? SSC GD चौदह दो दो हज़ार उन्नीस शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, कितना इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे हमको क्या करना है, तो देखिए एवरेज यहाँ हमको पता करना है कि क्या होगा। तो दस दिया है यहाँ पे, दस वस्तुएं का औसत वजन हमको कितना दिया है, पैंसठ दिया है। और इसका योग देखिए कितना आ जाएगा, तो योग यहाँ पे 650 हमको मिल रहा है। ओके, योग कितना मिल रहा है, 650। और फिर ये यहाँ पे हमको यदि बहत्तर किलो यहाँ औसत वजन वाली तीन वस्तुओं को हटा दिया जाता है तो यहाँ हम इसमें क्या करेंगे, बहत्तर इंटू तीन करेंगे तो यहाँ हमको इसमें कितना मिल जाएगा, तो यहाँ देखिए तीन दूनी छः और फिर तीन सात इक्कीस के दो सौ सोलह। और फिर यहाँ हम इसमें माइनस करेंगे तो देखिए यहाँ इसमें हम माइनस करेंगे तो हमको इसमें कितना मिल जाएगा, दस में से छः माइनस करेंगे तो यहाँ चार बच रहा है, चार में से एक माइनस करेंगे तीन, छः में से दो माइनस करेंगे चार, यहाँ हमने माइनस किए ओके। और फिर इसमें हमको देखिए क्या करना है, तो यहाँ हम इसमें चार सौ कितना चौंतीस दिया है और बटे में यहाँ हम क्या रखेंगे, तो यहाँ दस वस्तुएं दिए हैं और यहाँ पे तीन वस्तुओं को हटा दिया जाता है। तो दस वस्तुएं में से हम तीन वस्तुएं हटा देते हैं तो यहाँ कितना बचेगा, सात बचेगा। तो सात बच रहा है तो यहाँ देखिए इसमें हम क्या करेंगे, डिवाइड कर लेते हैं। तो सात में से हम चार सौ चौंतीस को काटेंगे तो ये कितने बार में कट जाएगा, तो इसमें सात छिंग बयालीस और एक बचा चौदह होगा, सात दूनी चौदह, तो यहाँ बासठ किलो, तो ये इसका बासठ किलो क्या जाएगा आंसर। यहाँ हमको देखिए वस्तुओं का औसत क्या हो जाएगा, बासठ किलो होगा। ऑप्शन में देखिए आपको दिख रहा होगा इसमें, तो वी नंबर इसका राइट आंसर बनेगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। कितना इजी क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें हमको दस वस्तुओं का औसत वजन हमको पैंसठ दिया है, छः सौ पचास और बहत्तर इंटू तीन करेंगे तो दो सौ सोलह। अब इसमें हम माइनस करेंगे तो चार सौ चौंतीस इसमें हमको मिल रहा है। और फिर इसमें देखिए दस में से यहाँ तीन वस्तुओं को हटा दिया जाता है तो बचे कितने, सात। सात से इसमें डिवाइड करेंगे तो बासठ किलो इसका क्या होगा आंसर। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, प्रबंधकों का औसत वेतन एक्स है तथा श्रमिकों का औसत वेतन वाई है, तो प्रबंधकों की संख्या श्रमिकों की संख्या का पंद्रह गुना है। प्रबंधकों का श्रमिकों की को मिलाकर दोनों का औसत वजन क्या है? और ये क्वेश्चन हमको पूछा गया है SSC GD चौदह दो दो हज़ार उन्नीस शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें हम इसमें डेट भी हम लिखते हुए चल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ये चौदह दो दो हज़ार उन्नीस और शिफ्ट यहाँ हमको ऑल शिफ्ट हम इसमें सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। तो देखिए ये शिफ्ट तीन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे इसमें देखिए हम आगे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ हम इसमें क्या रखेंगे, प्रबंधक के प्रबंधकों, और यहाँ हम श्रमिक रखेंगे के। तो यहाँ श्रमिकों रखेंगे और देखिए इसमें हमको इसका वेतन हमको एक्स दिया है और श्रमिक का वाई दिया है। तो यहाँ इसमें हम देखिए प्रबंधकों की संख्या और श्रमिकों की संख्या हमको पंद्रह गुना दिया है के। तो यहाँ हम इसमें प्रबंधकों की संख्या इसमें हम पंद्रह और श्रमिक का एक रखेंगे के। इतना क्लियर हुआ सभी को। आगे देखिए यहाँ पे हम इसमें क्या करेंगे, तो यहाँ इसमें हम क्या रखेंगे, तो यहाँ हम पंद्रह और इसका क्या रखेंगे, पंद्रह का यहाँ हम x रखेंगे, इसका यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हमको पंद्रह एक्स मिलेगा। और यहाँ एक का हम बाय में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हमको कितना मिल जाएगा, बाय मिलेगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। तो देखिए आगे यहाँ हम इसमें क्या कर लेंगे, तो यहाँ इसमें आगे हम पंद्रह एक्स प्लस वाई के और बटे में देखिए यहाँ पे हम ऐड करेंगे पंद्रह और एक को ऐड करेंगे तो यहाँ हमको सोलह मिलेगा। ओके, तो बटे में यहाँ हम सोलह रख लेंगे। तो यहाँ देखिए इसका ये क्या बन रहा है, आंसर बनेगा। ऑप्शन में देखिए आपको दिख रहा होगा, इसमें किस ऑप्शन में दिख रहा होगा, पंद्रह एक्स प्लस वाई बटे में सोलह। तो यहाँ हमको इसमें डी नंबर में दिख रहा है कि पंद्रह एक्स प्लस वाई बटे में सोलह, तो डी नंबर इसका राइट आंसर बनेगा। ओके, कितना इजी क्वेश्चन है। तो ऐसे क्वेश्चन देखिए एग्जाम में बहुत ही आसान ट्रिक से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसमें प्रबंधक और श्रमिक हमको इसमें पंद्रह गुना दिया है तो हमने यहाँ पंद्रह रेशियो एक रखा और पंद्रह से यहाँ x का मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह एक्स और एक का बाय में करेंगे तो बाय मिलेगा। तो यहाँ देखिए पंद्रह एक्स प्लस बाय रखेंगे और बटे में यहाँ पे पंद्रह प्लस एक करेंगे तो सोलह, तो यहाँ सोलह जाएगा। ओके, कितना इजी क्वेश्चन था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, आठ के पहले चार घनात्मक गुणांकों का औसत क्या है? SSC GD बारह दो दो हज़ार उन्नीस शिफ्ट वन में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे हमको इसमें क्या करना है, तो यहाँ आठ के पहले चार घनात्मक गुणांकों का औसत हमको क्या होगा, तो देखिए आठ, सोलह और चौबीस से हमको कहाँ तक, यहाँ पे बत्तीस रखना है। तो इसमें देखिए चार गुणांकों का घनात्मक पूछा गया है तो आठ, सोलह और चौबीस और बत्तीस तक रखेंगे। तो इसमें देखिए इसका एवरेज हमको पता करना है कि क्या होगा। तो यहाँ देखिए हम इसमें आठ रखेंगे और बत्तीस, पहली संख्या और अंतिम संख्या रखेंगे। तो आठ प्लस बत्तीस और दो से इसमें हम डिवाइड करेंगे। तो यहाँ देखिए आठ और बत्तीस कितना होगा, ऐड करना पड़ेगा तो चालीस और बटे में दो, दो से यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो ये बीस बार में कट रहा है, तो बीस इसका क्या बनेगा आंसर। कितना इजी क्वेश्चन है और ऑप्शन में देखिए बी नंबर इसका राइट आंसर बन रहा है। ओके, ऐसे क्वेश्चन आप बहुत ही आसान ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक परीक्षा में विद्यार्थियों को उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस अंक लाने अनिवार्य और वह तेईस अंकों को अनुत्तीर्ण रही तो परीक्षा का पूर्णांक कितना था? ये क्वेश्चन SSC GD दो बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए कितना इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे हमको इसमें देखिए एक परीक्षा में हमको यहाँ पे विद्यार्थियों को उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस अंक और लाने के यहाँ पे वह तेईस अंकों को अनुत्तीर्ण रही तो, तो यहाँ देखिए इसमें हम यहाँ पे पास क्या रखेंगे, तो यहाँ इसमें एक सौ पैंतालीस प्लस तेईस तो ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ हमको 45 अंक दिए हैं तो हम इसमें 45 परसेंट का निकालेंगे तो पाँच और तीन आठ, चौदह और दो कितना होता है सोलह, तो एक सौ अड़सठ। पैंतालीस परसेंट का हमको कितना मिला एक सौ अड़सठ, और एक परसेंट का हम निकालेंगे तो एक परसेंट का कितना होगा एक सौ अड़सठ बटे में कितना पैंतीस। अब इसमें वैल्यू हम कैंसिल करेंगे तो यहाँ कितने बार में कैंसिल होगा, तो सात से पैंतीस पाँच बार में कैंसिल, और एक सौ अड़सठ को हम कैंसिल करेंगे तो ये सात दूनी चौदह और यहाँ पे कितना बचा दो बचा, सात चौ अट्ठाईस, तो यहाँ चौबीस बटा हमको कितना मिलेगा यहाँ पे पाँच के चौबीस बटा पाँच मिल रहा है। और फिर इसमें देखिए आगे हम इसमें सौ परसेंट का निकालेंगे तो सौ परसेंट का कितना होगा, तो यहाँ हम रखेंगे चौबीस बटे में पाँच इंटू हंड्रेड के पाँच से सौ कितने बार में ये कैंसिल होगा तो बीस बार में, और बीस इंटू पाँच करना पड़ेगा तो बीस इंटू पाँच करेंगे तो यहाँ हमारा आंसर इसमें कितना हो जाएगा तो चार सौ अस्सी के, तो चार सौ अस्सी इसका आंसर होगा। ऑप्शन में देखिए सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, इतना सभी को क्लियर हुआ। इसमें सिर्फ हमको देखिए पास वाली वैल्यू यहाँ पे 145 प्लस तेईस, तो यहाँ हमको तेईस ऐड करना पड़ेगा तो पैंतीस परसेंट का हम यहाँ पे एक सौ अड़सठ हुआ और एक परसेंट का यहाँ पे देखिए चौबीस बटा पाँच, सौ परसेंट का कितना चार सौ अस्सी, तो चार सौ अस्सी इसका क्या होगा आंसर। इसमें देखिए परीक्षा का पूर्णांक कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक वस्तु तीन सौ पचास रुपये में खरीदी गई और पाँच सौ रुपये में बेची गई, प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन SSC GD दो बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमको इसमें एक वस्तु यहाँ पे हमको तीन सौ पचास दिया है इसका क्रय मूल्य के, में खरीदा यहाँ पे और पाँच सौ रुपये में ये बेचा। तो यहाँ पे ये पाँच सौ रुपये में ये बेच रहा है और तीन सौ पचास में खरीद रहा है। तो ये खरीदा हुआ मूल्य है और यहाँ पे ये बेचा हुआ मूल्य है, ओके। और इसमें देखिए यहाँ पे कितने का इसमें लाभ हो रहा है, तो कितने का लाभ हो रहा है, एक सौ पचास का। एक सौ पचास का इसमें लाभ हो रहा है और फिर इसमें हमको लाभ ही परसेंट इसमें पता करना है कि क्या होगा। तो यहाँ इसमें हम रखेंगे एक सौ पचास और बटे में हम क्या रखेंगे तीन सौ पचास और परसेंट हम यहाँ पे हंड्रेड रखेंगे। तो देखिए क्रय मूल्य पर ही आधारित होता है यहाँ पे, तो एक सौ पचास बटा तीन सौ पचास इंटू हंड्रेड। फिर इसमें देखिए जीरो से जीरो ये कैंसिल, तो यहाँ पैंतीस कितने से कैंसिल होगा, पाँच से सात बार में, पाँच से पंद्रह तीन बार में, तो यहाँ पे तीन इंटू सौ करना पड़ेगा, तो कितना होगा तीन सौ बटे में सात। तो यहाँ इसमें हम डिवाइड करेंगे तो सात से तीन सौ कितने बार में ये कैंसिल होगा, तो कितने बार में कैंसिल हो जाएगा, तो इसमें सात चौ अट्ठाईस और फिर इसमें दो बच रहा है बीस होगा, तो सात दूनी चौदह और फिर इसमें देखिए यहाँ पे आगे कितना छः बच रहा है, तो छः बच रहा है तो पॉइंट जीरो लगाएंगे यहाँ पे हम, तो इसमें सत्य अट्ठी छप्पन होगा, ओके। तो यहाँ पे कितना बयालीस पॉइंट आठ, तो बयालीस पॉइंट आठ और यहाँ पे छः, तो ये इसका क्या बनेगा आंसर। ऑप्शन में देखिए यहाँ पे हमको दिया है सी नंबर इसका करेक्ट आंसर बनेगा, ओके। कितना इजी क्वेश्चन था, इसमें खरीदा हुआ मूल्य और बेचा हुआ मूल्य हमको दिया है, तो इसमें लाभ कितने का एक सौ पचास का हो रहा है, तो एक सौ पचास बटे में यहाँ पे हम तीन सौ पचास इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से पैंतीस सात सात बार में और पंद्रह कितने बार में, पाँच से तीन बार में, सौ इंटू तीन तीन सौ बटे में सात, डिवाइड करेंगे तो बयालीस पॉइंट छियासी इसका क्या बनेगा आंसर, ओके। आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक कार को उनसाठ किलोमीटर घंटा की चाल से तीन सौ चौवन किलोमीटर की दूरी तय करने में कितने घंटे लगेंगे। तो देखिए ये क्वेश्चन SSC GD 2023 shift one में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, इसमें हम ट्रिक से ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ ट्रिक इसमें क्या लगेगी, तो देखिए यहाँ हम इसमें क्या रखेंगे, इसकी स्पीड हमको कितना दिया है, तो स्पीड हमको उनसाठ किलोमीटर घंटा दिया है और यहाँ इसकी दूरी, तो दूरी यहाँ पे तीन सौ चौवन किलोमीटर दिया है। तो यहाँ हम इसका टाइम इसमें हमको पता करना है कि क्या होगा। तो यहाँ हम इसमें ट्रिक क्या लगाएंगे, टाइम बराबर दूरी बटा स्पीड। ओके, तो यहाँ इसमें हम रखेंगे वैल्यू। तो देखिए इसमें हमको टाइम पता करना है, तो इसमें दूरी हमको कितना दिया है, तीन सौ चौवन किलोमीटर दिया है और स्पीड यहाँ हमको कितना दिया है, उनसाठ। ओके, तो दूरी यहाँ पे हमको तीन सौ चौवन किलोमीटर दिया है और स्पीड हमको उनसाठ किलोमीटर घंटा में दिया है। तो यहाँ देखिए ये वैल्यू कितने से कैंसिल होगी, तो यहाँ इसमें वैल्यू उनसाठ से हम तीन सौ चौवन को काटेंगे तो ये छः बार में कटेगा, तो छः इसका क्या होगा आंसर के छः घंटे लगेंगे। तो इसमें देखिए दूरी तय करने में कितने घंटे लगेंगे, तो छः घंटे लगेंगे। ओके, ये इसका आंसर बनेगा। ऑप्शन में देखिए सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, बहुत इजी क्वेश्चन था और ऐसे क्वेश्चन आप एग्जाम में बहुत ही आसान ट्रिक से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, कीर्ति की तुलना में राधा की कार्य कुशलता आदि है। राधा एक काम को अकेले पूरा करने में तीस दिन का समय लेती है। यदि राधा और कीर्ति दोनों एक साथ मिलकर काम करती है तो उन्हें काम को पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा। ये क्वेश्चन SSC GD दो बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन आप ज़रूर से कमेंट में सॉल्व करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। उम्मीद करती हूँ सारे क्वेश्चन आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो आज इसमें हमने SSC GD 2019 से 2023 तक के इसमें ऑल शिफ्ट के प्रीवियस क्वेश्चन को हमने सॉल्व किए। ओके, तो गाइस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए और सौ लाइक सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आज की क्लास आपको कैसी लगी तो ज़रूर से आप कमेंट में बताइएगा। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं हम अगले नेक्स्ट वीडियो में। तो इसमें हम SSC GD के आगे के क्वेश्चन हम कल सॉल्व करेंगे। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।